हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों, यदि आप एग्रीकल्चर के फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी यानी कि BHU BSc agriculture जो कि 2021 में होने वाला है, उससे जुड़े हुए कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे Eligibility के बारे में, यानी कि आप BHU BSc agriculture का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, इसके अलावा कितनी सीट होती है, कॉलेज का फ़ीस कितना है, और इसके अलावा मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ हम बात करेंगे कि सिलेबस क्या है, एग्ज़ाम में क्या-क्या सिलेबस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन में क्या-क्या आते हैं और कितने टाइम का पेपर होता है, और इसके अलावा कब ऑनलाइन फॉर्म आते हैं और कब फॉर्म फिलअप किया जाता है, कब तक एग्ज़ाम होते हैं। तो आइए इन सभी जानकारी के लिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Eligibility की कि यदि आप BHU BSc AG exam देना चाहते हैं तो आपके पास क्या Eligibility होनी चाहिए। तो आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, ठीक है, और आपका जो स्ट्रीम है वो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर होना चाहिए। और यदि आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपका जो परसेंटेज होना चाहिए वो 50% होना चाहिए। वहीं हम बात करें ओबीसी ग्रुप के लिए तो ओबीसी ग्रुप के लिए 5% का रिलैक्सेशन होता है, यानी कि आपके 45% एग्ज़ाम में होने चाहिए। वही हम बात करें एसटी एससी ग्रुप के लिए तो एसटी एससी ग्रुप के लिए केवल पासिंग क्राइटेरिया है, यानी कि आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए। अब आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं एज लिमिट की। तो एज लिमिट के लिए क्राइटेरिया क्या है, यदि आप 1 जुलाई 2020 को 16 साल उम्र पूरी हो जाती है या फिर आपका एज 16 से 25 के बीच है तो आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अब आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं नंबर ऑफ़ सीट और नंबर ऑफ़ फीस के बारे में। तो यदि हम बात करें सीट की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ चौवन सीट है और इसके अलावा 50 सीट और है, मतलब टोटल 204 सीट है। इसके अलावा बात करें हम यदि इसके कैंपस की तो इसके दो कैंपस हैं, एक तो बीएचयू का मेन कैंपस है, ठीक है, और इसके अलावा राजीव गांधी साउथ कैंपस है। ये दो कैंपस हैं। राजीव गांधी जो साउथ कैंपस है ये बरकच्छा मिर्ज़ापुर में है। यदि बात करें हम फ़ीस की तो बीएचयू मेन कैंपस की फ़ीस 3000 से लेकर 3200 के आसपास होती है, तो 3000 से लेकर 3200 फ़ीस होगी। और वही बात करें हम राजीव गांधी जो साउथ कैंपस है वहाँ की फ़ीस की, तो इसकी फ़ीस जो होती है 30,000 से लेकर लगभग 32,000 के आसपास होती है। तो 30,000 फ़ीस तो राजीव गांधी कैंपस का है, लेकिन जो बीएचयू मेन कैंपस का रेगुलर फ़ीस है लगभग 3200 वो ऐड हो जाते हैं। तो इसलिए जो फ़ीस हम मान के चलते हैं वो 30,000 से बत्तीस हज़ार या तैंतीस हज़ार हम कह सकते हैं। तो ये दो कैंपस हैं जहाँ के फ़ीस इतने लगते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं नंबर ऑफ़ सीट की। तो बीएचयू का जो मेन कैंपस है वहाँ पर आपके जो टोटल सीट है वो है एक सौ चौवन यानी कि वन हंड्रेड फिफ्टी फोर। वही बात करें हम राजीव गांधी साउथ कैंपस की, तो यहाँ पर कुल पचास सीट है। तो मेन कैंपस और राजीव गांधी कैंपस को मिला ले तो टू हंड्रेड फोर सीट यहाँ पर है। अब आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Exam Pattern की, या फिर हम कह सकते हैं पेपर पैटर्न की। तो इसमें कुल आपके 200 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे जो कि फाइव सेक्शन में डिवाइड होंगे। जो पहला सेक्शन होगा वो होगा मेंटल एबिलिटी का, दूसरा जो सेक्शन होगा वो होगा केमिस्ट्री का, तीसरा होगा फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स का, चौथा होगा बॉटनी और जूलॉजी का, और फिफ्थ होगा एग्रीकल्चर का। तो इन 200 क्वेश्चन में से आपको केवल 100 क्वेश्चन ही करने हैं। तो इन 100 क्वेश्चन में से आपको 50 क्वेश्चन यानी कि 25 क्वेश्चन मेंटल एबिलिटी के और 25 क्वेश्चन केमिस्ट्री के ये करने हैं, ये कंपलसरी है। तो चाहे आप मैथ ग्रुप से हो, चाहे बायो ग्रुप से हो या फिर एजी ग्रुप से हो, आपके लिए ये दोनों सेक्शन कंपलसरी है। और इसके अलावा जो आपके ये जो तीनों सेक्शन बचते हैं, जैसे फिजिक्स और मैथ, फिर बॉटनी एंड जूलॉजी और इसके बाद एग्रीकल्चर, तो इसमें से कोई एक सेक्शन आप कर सकते हैं जिसमें पचास क्वेश्चन है। तो पचास क्वेश्चन ये हो गए और बाकी जो कंपलसरी है पचास वो, तो टोटल सौ क्वेश्चन हो जाते हैं। तो अगर मैथ ग्रुप से है तो आप फिजिक्स और मैथमेटिक्स के पचास क्वेश्चन कर सकते हैं, और यदि आप बायो ग्रुप से हैं तो बॉटनी और जूलॉजी के पचास क्वेश्चन कर सकते हैं, और यदि आप एग्रीकल्चर से हैं तो पचास क्वेश्चन फिफ्थ सेक्शन से कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ में होगा, समझ में आ गया होगा कि किस तरह के पैटर्न होते हैं, किस तरह से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। तो यदि बात करें हम एग्ज़ाम के प्रिपरेशन की, तो यहाँ पर आपके लिए थोड़ा सा अलग है मेंटल एबिलिटी। तो मेंटल एबिलिटी के लिए आप तैयारी कर सकते हैं और एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हैं। आप जितना अधिक प्रैक्टिस करेंगे आपके लिए ये सिंपल है। तो जो पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले जो बच्चे हैं उनके लिए तो ये बहुत ही गोल्डन चांस होता है, क्योंकि वो आसानी से इसको क्रैक कर सकते हैं। यदि बात करें हम तैयारी की, तो आप क्लास ट्वेल्व से जितने भी आपके सिलेबस हैं, खासकर आप एनसीईआरटी बुक को टच करिए और उससे जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं, एमसीक्यू हैं, उसको एकदम अच्छे से पढ़िए, नोट्स बनाइए, उससे तैयारी करिए, क्योंकि आपके जो मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो एनसीईआरटी बेस्ड होते हैं। और सभी एनसीईआरटी पढ़ने के बाद जितने भी मॉक टेस्ट हैं आप उनको लगा सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर सकते हैं। तो आप जितना प्रैक्टिस करेंगे आपके लिए उतना ही हेल्पफुल होगा और उतने आसानी से आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। यदि बात करें आपके तैयारी की, तो आपकी तैयारी के लिए मैंने अपने चैनल पर बायो यानी कि जूलॉजी और बॉटनी, इसके अलावा केमिस्ट्री और फिजिक्स, इन सभी टॉपिक से जुड़े हुए वीडियो अपलोड कर रखे हैं। और आने वाले दिनों में मैं मेंटल एबिलिटी से जुड़े हुए भी वीडियो अपलोड करूंगा, ताकि आपकी जो तैयारी है वो ईज़िली और प्रॉपर तरीके से हो सके।
तो यदि आप लगातार चार से पाँच घंटे पर डे पढ़ते हैं कंटिन्यूअस, तो आप अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। और हमारे चैनल पर आपकी तैयारी के लिए अनेक वीडियो अपलोड है। इसके अलावा जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ ग्रुप के बच्चे हैं या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ग्रुप के स्टूडेंट हैं, उनके लिए भी वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, तो वो भी अपनी तैयारी प्रॉपर तरीके से हमारे चैनल पर कर सकते हैं। और यदि बात करें आपकी तैयारी के लिए बुक की, तो आपके लिए सबसे जो बेस्ट होगा वो एन सी ई आर टी की बुक होंगी। आप एन सी ई आर टी बुक से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं उनको नोट्स बनाते चलिए, हर एक टॉपिक को अच्छे से पढ़िए, ध्यान लगा के पढ़िए, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट टॉपिक होते हैं एन सी ई आर टी बुक में बीच-बीच में दिए रहते हैं। खासकर एक्टिविटी वाले टॉपिक को भी देखते चलिए अगर आपके बुक में एक्टिविटी दिया हो। इसके अलावा कुछ प्रैक्टिस सेट के लिए आप कोई ना कोई एक बुक ज़रूर ले लीजिए और उससे आप प्रैक्टिस करते चलिए। और जो सैम्पल पेपर है, कुछ सैम्पल पेपर सॉल्व कीजिए, या फिर जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, हमारे चैनल पर प्रीवियस ईयर के पेपर भी सॉल्व करके अपलोड किए गए हैं और उनके जो प्लेलिस्ट है मैंने वीडियो में दे रखा है, तो आप चाहे तो उस प्लेलिस्ट में जाकर प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर हैं उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। तो एग्ज़ाम को क्रैक करने का जो सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने लैंग्वेज में नोट्स बनाइए और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है उसको याद करिए और जो बहुत लंबे टॉपिक है उनका ट्रिक बनाइए और ट्रिक से जुड़े भी आपको टॉपिक हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, चाहे वो बायो से हो, चाहे केमिस्ट्री से हो या फिर फिजिक्स से हो, उनके भी ट्रिक मैंने अपने चैनल पर अपलोड किए हैं। तो जो लंबे टॉपिक हैं उनको ट्रिक वाइज मैंने अच्छे से समझाया है, खासकर केमिस्ट्री के लिए। तो ये सभी टॉपिक आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो इन सभी बेहतरीन टॉपिक के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।